ठीक है, तो I was talking about the priority matrix. Priority matrix में देखो दो कैटेगरी फॉलो अप करती है। एक कैटेगरी है अर्जेंट की, एक काम या तो अर्जेंट हो सकता है या तो नॉट अर्जेंट हो सकता है। कोई काम जो है वो अर्जेंट हो सकता है या तो नॉट अर्जेंट हो सकता है। आइदर इट इज अर्जेंट और इट इज नॉट अर्जेंट। या तो वो काम जो है वो इंपॉर्टेंट हो सकता है या तो नॉट इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो डिसाइड करना होता है। देखो आपके पास जो है कैटेगरी पहले जो भी वर्क है, जितने भी आपके पास काम है, एक्चुअली हमें Time Management की जरूरत तभी पड़ती है जब हमारे पास जो है वो मल्टीपल टास्क हो। हमें Time Management की जरूरत तब पड़ती है जब हमारे पास मल्टीपल टास्क हो, नहीं तो हमें जरूरत क्या है। अगर एक टाइम पे एक ही काम करना है तो फिर हमें Time Management जैसी कोई चीज़ की जरूरत ही नहीं है। Time Management की जरूरत जब पड़ती है जब एक टाइम हो और काम चार हो, तब हमें लगता है कि उनको कैसे हम प्रायोरिटाइज करें और कैसे मैनेज करें कि हमारा सारा काम सही तरीके से चले। टू नो दैट, उसके लिए आपको प्रायोरिटी मैट्रिक्स या डिसीजन मैट्रिक्स के थ्रू जो है वो जाना बहुत कह सकते हैं बेहतर हो सकता है। अगर आपको लिटरली अपने जिंदगी में Time Management की स्किल जाननी है तो बस इसको अप्लाई कर दो। इस अप्लाई में आपके पास जितने भी काम हैं उन काम को कैटेगरी में कैसे डिवाइड करना है कि पूछना है या जानना है कि उनमें से कौन सा काम जो अर्जेंट है और कौन सा काम नॉट अर्जेंट है। मतलब कुछ ऐसे काम होंगे जो अर्जेंट होंगे, मतलब तुरंत करने हैं, और कुछ ऐसे काम होंगे जो अर्जेंट तुरंत नहीं है। अब अगर वो अर्जेंट है तो अर्जेंट है तो क्या वो इंपॉर्टेंट है या नॉट इंपॉर्टेंट? अर्जेंट तो है लेकिन क्या इंपॉर्टेंट है या क्या वो नॉट इंपॉर्टेंट है? सवाल यह आ जाता है कि क्या वो महत्वपूर्ण है या वो महत्वपूर्ण नहीं है। ठीक है, एंड कहीं ना कहीं जो है कुछ ऐसे टास्क होंगे जो अर्जेंट तो नहीं होंगे लेकिन वो महत्वपूर्ण होंगे, इंपॉर्टेंट होंगे, और कुछ ऐसे होंगे जो नॉट इंपॉर्टेंट होंगे। अब इसको जो है समझिए कि किन चीज़ों के ऊपर वार्तालाप किया जा रहा है। जैसे कुछ ऐसे जो है कहीं ना कहीं अभी मैंने क्या बोला, एक एग्जांपल लाइव ले लेता हूं। मेरे गाइड का कॉल था, that was urgent as well as important, तो उसको सबसे पहले मैंने प्रायोरिटी दी। अब देखिए Time Management क्या था कि because that was urgent and that was important, तो आपके पास जो है कोई ऐसा काम हो कि पहले वो अर्जेंट है क्या, हाँ, क्या वो इंपॉर्टेंट है, यस, तो सबसे पहली प्रायोरिटी देनी है अर्जेंट है और इंपॉर्टेंट है। ठीक है, दैट अर्जेंट भी था और इंपॉर्टेंट भी था, तो मैंने सबसे पहली प्रायोरिटी दी वो दैट डू इट नाउ. ऐसा कोई काम जो अर्जेंट है और इंपॉर्टेंट है उसको तुरंत करो, ठीक है, तुरंत करो। इसके बाद अगर कोई काम अर्जेंट है लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है, मतलब महत्वपूर्ण नहीं है लेकिन अर्जेंट है, तो कहीं ना कहीं जो है आप ऐसे काम को किसी को सौंप सकते हो कि वो अर्जेंट तो है लेकिन जो है इंपॉर्टेंट नहीं है। तो फॉर एग्जांपल जैसे कि अगर मैं बोलूं कि, अ, फैन ऑन करना या कुछ ऐसा काम जो है किसी को पिक करना, मेरा कोई दोस्त आ रहा है, वो अर्जेंट तो है, वो वहां पे खड़ा है, चौराहे पर और बोल रहा है कि भाई मुझे जो है आपके रूम पे आना है, तो अब अर्जेंट है, वो खड़ा है वहां पे, लेकिन ये काम इंपॉर्टेंट नहीं है कि मुझे उसको कर, मुझे ही करने की जरूरत है। तो मैंने अपने जो है किसी दोस्त को भेज दिया कि भाई वो चौराहे पे खड़ा उसको पिक करके फ्लैट पे लेते आओ। तो ये जो है अर्जेंट था लेकिन नॉट इंपॉर्टेंट था, तो मैंने इसको किसी पे टाल दिया। इसको आप अपने घर से एग्जाम्पल ले सकते हो। कभी कभी जो है घर पे आप पढ़ाई कर रहे होते हो और आपके कोई रिलेटिव आ जाता है तो मम्मी कहती है कि बेटा पानी लेके आओ। अगर आपके घर में कोई सिस्टर, मदर या कोई भी छोटा इंसान है तो वो अर्जेंट तो हो जाता है लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है। तो आप क्या करोगे कि किसी को डेलीगेट, किसी डेलीगेट के ऊपर टाल दिया कि आप जो है ये लेके जाइए उसको, ठीक है, छोटे भाई को, मम्मी को बोल दिया कि आप कर दीजिए। तो डेलीगेट का मतलब है कि इसको आप किसी पे ट्रांसफर कर सकते हैं, आप किसी की हेल्प ले सकते हैं। ट्रांसफर करने का मतलब you can take help from anyone. अगर अर्जेंट है और इंपॉर्टेंट नहीं है तो आप किसी की मदद से ले कर लीजिए वो काम, ठीक है। ऐसा काम जो है आपके लाइफ में बहुत आता है। घर का समस्या खासकर इसी कैटेगरी में आता है। सबको रहेगा कि जूता कहाँ है, कपड़ा कहाँ है, खाना बना के नहीं, ये सब जो है अर्जेंट तो है लेकिन उतने इंपॉर्टेंट नहीं है जितनी आपकी स्टडीज जैसी है। तीसरी कैटेगरी आती है कि कुछ ऐसे काम है जो अर्जेंट नहीं है। अर्जेंट नहीं है मतलब जरूरी नहीं है कि अभी करना है, लेकिन अगर वो इंपॉर्टेंट है तो अगर वो अर्जेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको कल शेड्यूल कर दो। जैसे कि मुझे डॉक्टर से अपॉइंटमेंट लेना है, वो इंपॉर्टेंट तो है, मुझे अपने आप को दिखाना, लेकिन वो अभी अपॉइंटमेंट आज ही नहीं है, वो मैं कल या परसों कभी भी ले सकता हूँ। तो मैंने उसको कहा कि नहीं, अभी जो जरूरी है मैं वो काम कर लेता हूँ, ये वाला काम जो है मैं कल ले लेता हूँ। तो कभी-कभी जो है इंपॉर्टेंट तो है लेकिन अर्जेंट नहीं है, तो उसको हम शेड्यूल कर सकते हैं लेटर के लिए। और कुछ ऐसे काम होते हैं जो ना ही अर्जेंट होते हैं और ना ही जो है इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे दोस्तों के साथ बैठ के तफरी काटना। अरे शादी में देखा उसका लहंगा कितना हल्का था, वो लगता है सरोजनी मार्केट से लेके आई होगी डेढ़ दो हजार में। वो एकदम बेकार सा मेकअप, मेकअप देख रहे थे कैसा मेकअप था, ऐसा लग रहा था। ये जो तुच्छी वाली बातें होती हैं, जो जिसको बैक बिचिंग बातें कहते हैं, कोई फायदा नहीं होता ऐसी बातों का, है ना। ये बातें जो हैं ना ही अर्जेंट है ना ही काम अर्जेंट है, दोस्त के साथ तफरी काटना, चाय पी के जाके टाइम बर्बाद करना, तो ये जो है ना ही अर्जेंट है और ना ही इंपॉर्टेंट है। ऐसे को जो है हमेशा क्या कर देना चाहिए, डिलीट मार दो। इसको बोलते हैं डिसीजन मैट्रिक्स। अगर आपको डिसीजन लेने की क्षमता आ गई इन चार कैटेगरीज में कि कौन सा काम अर्जेंट है, कौन सा नॉट अर्जेंट है। जो अर्जेंट है तो इंपॉर्टेंट है, do it now. और नॉट अर्जेंट है लेकिन इंपॉर्टेंट है तो उसको बाद में करो। जो आपके बेसिक तौर पे अर्जेंट है लेकिन नॉट इंपॉर्टेंट है तो उनको जो है कहीं ना कहीं बेसिक तौर पे क्या कहोगे कि भैया आप कोई और कर दे, और अगर वो नॉट इंपॉर्टेंट है और नॉट अर्जेंट है तो उनको डिलीट मार दो। तो मैंने आपको जो है यहाँ पे बेसिकली क्या समझाया।
जब भी आपके पास मल्टीपल वर्क आए तो पहले तो पूछो कि वो वर्क जो है वो इंपॉर्टेंट है या नॉट इंपॉर्टेंट है। पूछ लिया, जो भी काम आपको करना है अपने काम को इन चार कैटेगरी में डिवाइड करना है कि वेदर इंपॉर्टेंट है या नॉट इंपॉर्टेंट है। अगर वो इंपॉर्टेंट है तो फिर कैसा है, क्या वो अर्जेंट है या वो नॉट अर्जेंट है। अब इंपॉर्टेंट तो है तो इंपॉर्टेंट है तो अर्जेंट है तो सबसे पहले इसको फर्स्ट ये करो, सबसे पहले, फिर डीले कर दो, सेकंड ए करो जो थोड़ा सा बाद में कर सकते हो। अगर वो इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन अर्जेंट है तो थर्ड लेवल पे ये करो, या इसमें आप किसी की हेल्प ले सकते हो या इसको ये काम कर सकते हो। एंड फोर्थ लेवल पे जो नॉट इंपॉर्टेंट है और ना ही जो है वो अर्जेंट है तो ऐसे को कह दो कि भैया गुड बाय, डिलीट मार दो। सबसे पहले इंपॉर्टेंट अर्जेंट को करना है, फिर इंपॉर्टेंट नॉट अर्जेंट को, नॉट इंपॉर्टेंट अर्जेंट को किसी की हेल्प से कर दो, और नॉट इंपॉर्टेंट नॉट अर्जेंट को जो है डिलीट मार दो। अगर आप अपने काम को इसमें से जिस कैटेगरी का है अगर डिसाइड करने आ गया, उस कैटेगरी के बेसिस पे उनको आप हिसाब से करो कि पहले क्या करना है, फिर क्या करना है, फिर क्या करना है। दिन में पहले पढ़ाई करनी है, फिर थोड़ा बहुत खाना बना लेना है जो कि इंपॉर्टेंट है लेकिन नॉट अर्जेंट है तो वो शाम को बनाना है। जो नॉट इंपॉर्टेंट अर्जेंट है जैसे फालतू का पानी वानी देना, बैठ के जो है तफरी काटना, जो है एकदम नॉट अर्जेंट को नॉट इंपॉर्टेंट को डिलीट मार दो। और इंपॉर्टेंट और अर्जेंट है जैसे पिताजी को लेने जाना है या कुछ ऐसे काम करना है तो किसी की मदद से कर दो। तो ये है आपका टाइम मैनेजमेंट स्किल, अगर ये कर पाओ तो ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट जो है होता है। मैं अपनी लाइफ में प्रैक्टिकली इसी को अप्लाई करता हूँ और इससे जो है मेरा जो आप लोग कई बार पूछते हैं कि how I manage all the task in my life apart from my PhD startup and all, उसके पीछे जो है रीज़न एक जो है यही है कि मैं अपने टास्क को जो है डेली बेसिस पे प्रायोरिटाइज करता हूँ। ये टास्क जो है वो डेली बेसिस पे आपको प्रायोरिटाइज करना है। आज जितने काम हैं आज उनको प्रायोरिटाइज कर लो, आप उसको आराम से डेली जो है वो चलता रहेगा। डेली उठो, अपने टास्क को इन चार कैटेगरी में प्रायोरिटाइज करो, important urgent, important not urgent, ये चार कैटेगरी रखो, लिख लो क्या क्या है, उस हिसाब से उनको टाइम दे दो, कर लो। हमेशा शुरू शुरू में थोड़ा सा समय लगेगा, एक बार हो गया तो समझ लो आप टाइम मैनेजमेंट स्किल के जो है महारत हासिल कर लेंगे। मोदी जी भी यही काम करते हैं, है ना। तो कुल मिला जुला के जो है टाइम मैनेजमेंट की स्किल जो है अगर आपको समझ में आ गई होगी दोस्त, तो आप अपने टाइम मैनेजमेंट का जो है पंगा यहाँ से।
Hello guys, welcome to the session. अगर आप CSIR क्रैक करना चाहते हैं तो Unacademy लेके आया है एक बहुत ही बेहतरीन कोर्स, जिन कोर्सेज में जुड़ के आप CSIR को क्रैक कर सकते हैं।
Unacademy पे जो है C S I R U G C NET के लिए बहुत सारे कोर्सेज चलते रहते हैं, जहां पे आपको मिलता है बेस्ट क्लासेस, जहां पे आप जो है लर्न कर सकते हैं इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ, प्लस और जो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है उनके साथ आपको मिलती है अनलिमिटेड लाइव क्लासेस और इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के साथ जुड़ सकते हैं। अगर आपका टारगेट CSIR दिसंबर 2013 है तो आप सही जगह पे हैं। जी हाँ, चलिए शुरू करते हैं कि अगर आप मेरे बारे में जानते हैं that's well and good, अगर नहीं जानते तो my name is Virendra Singh and I teach for CSIR NET Life Science. These are some little bit information about me कि मैंने कौन कौन से एग्जाम क्लियर किए हैं और किस कैटेगरी में मैं Unacademy पे आता हूँ और क्या चीज़ें जो है वो चलती है। कुछ बेसिक जो बच्चे जिस नाम से मुझे बुलाते हैं एंड अभी तक लगभग थाउजेंड प्लस जो है क्वालिफाइड कैंडिडेट्स को जो है मैं गाइड कर चुका हूँ। इसके अलावा जो है अगर Unacademy पे देखा जाए तो Unacademy आपको ऑफर करता है प्लस सब्सक्रिप्शन, प्लस में आपको मिलती है live classes and test series, उसके बाद मिलता है प्रैक्टिस सेशन, स्ट्रक्चर्ड शेड्यूल आपको चीजें मिलती हैं और सॉफ्ट कॉपी नोट्स भी प्रोवाइड किया जाता है। And in the case of iconic subscription आपको live classes, test series, practice session, structure schedule and hard copy notes, यहाँ पे हार्ड कॉपी नोट्स भी आपको मिलेगा। And apart from that personal coach, doubt solving sessions and personal booster sessions भी आपको मिलता है। तो ये सारी चीजें मिलते हैं आपको Unacademy के सब्सक्रिप्शंस पे। और Unacademy पे याद रहे कि नोट्स जो बेसिक तौर पे प्रोवाइड किए जाते हैं वो लाइफ साइंस, केमिकल, फिजिकल सभी कैटेगरी के लिए होते हैं, जो कि curated and reviewed by the top educators and accessible anywhere any time. You can say hard copy notes भी आपको मिलेगा एंड डेफिनेटली आप इसको कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं। So if you are interested in Unacademy subscription, so subscribe now. जिस रेफरल कोड को आपको यूज करना है वो है वीरेन लाइव। याद रहे कि दो तरीके के सब्सक्रिप्शन होते हैं, अगर प्लस आप चूज कर रहे हैं तो उस हिसाब से आप सब्सक्रिप्शन लेंगे और अगर आप आइकॉनिक चूज कर रहे हैं तो आइकॉनिक पे क्लिक करके फिर आप सब्सक्रिप्शन को प्रोसीड करिएगा। प्लस कोर्सेज अगर मैं बात करूं तो मैं बहुत सारे यूनिट्स को टीच करता हूं, जैसे unit number 1, 2, 3, 4, 8, 7, unit number 12, 13, 10, 11, ये सारे यूनिट्स आपको मेरे प्रोफाइल पे मिल जाएंगे, तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। इसके अलावा मैं प्रैक्टिस सेशंस भी Unacademy के प्लेटफॉर्म पे लेता हूँ। अपकमिंग कोर्सेज की बात करें तो ये कुछ प्लस कोर्सेज आपको देखने को मिलेंगे मेरे Unacademy के प्रोफाइल पे, आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। बैचेस की बात करें तो विक्ट्री और रिजॉल्व बैचेस जो है अभी करेंटली ऑनगोइंग है, इन बैचेस में जो है आप मेरे साथ जो है जुड़ सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम this कुछ फ्री क्लासेस आपको देखने को मिलती हैं। प्रोफाइल पे जाएंगे Unacademy के मेरे तो वहाँ पे ये सारे फ्री क्लासेस कुछ जो ऑलरेडी आने वाली हैं, कुछ हो चुकी है, वो सभी जो है आप एक्सेस कर सकते हैं Unacademy के प्लेटफॉर्म पे। इसके साथ साथ अगर कोई चीज़ मिस हो जाती है और आप रेगुलर अपडेट के साथ बने रहना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ सकते हैं। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, या तो आप नाम से सर्च कर सकते हैं या इस लिंक के थ्रू जो है डायरेक्टली मेरे टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। सो ज्वाइन Unacademy प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन एंड CSIR को क्रैक करिए स्मार्टली एंड कॉन्फिडेंटली। लेट्स।